Hello everyone, I am Sulekha Sahu. Welcome on my channel Sugyan The Ray of Knowledge. अपनी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NTA UGC NET Notification 2021 के बारे में। जैसा कि थंबनेल में लिखा हुआ है, डिटेल इन्फॉर्मेशन, फुल इन्फॉर्मेशन हम आपको देंगे। जब से ऑफिशियल अपडेट हुई है कि UGC NTA का एग्ज़ाम मार्च अप्रैल में होगा, तब से लगातार कमेंट आ रहे हैं कि फॉर्म कब से भरे जाएंगे, किस कौन सा एग्ज़ाम, मेरे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम कब होगा मैम, मेरे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम कब होगा। मैंने भी बनाई थी और आपको ऑफिशियल अपडेट भी दिखाई थी कि जो है कि वहाँ पे मेंशन किया गया है वेबसाइट पर कि एग्ज़ाम मार्च अप्रैल में होंगे। तो एग्ज़ाम मार्च में होगा या अप्रैल में होगा, आपको इस वीडियो में सारी विस्तृत इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल कैटेगरी में प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन अपने मोबाइल स्क्रीन पर सबसे पहले मिल जाए। साथ ही साथ में असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट देखने के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट रिक्रूटमेंट और जॉब पर विजिट करें और पीएचडी की वैकेंट सीटों की जानकारी के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट पीएचडी पर विजिट करें। स्कॉलरशिप के लिए स्कॉलरशिप पर और असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम के सिलेबस के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट सिलेबस पर विजिट करें। उसके अलावा UGC NET first paper की प्रिपरेशन के लिए आप मेरी playlist UGC NET first paper पर विजिट करें। वहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के एनालाइज विद डिटेल आंसर और direct indirect question, important question, बहुत सारे प्रैक्टिस सेट छोटे छोटे वीडियोस में अवेलेबल हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। वो डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे। वहाँ पर आप विजिट करें UGC NET first paper पर। तो चलिए चलते हैं और आज की वीडियो जो है उसे कवर करते हैं बिना देर किए हुए। देखिए, ऑफिशियल अपडेट में साफ तौर पे मैंने उस वीडियो में आपको दिखाई थी अपने उस वीडियो में, जहां पर लिखा हुआ है मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम होगा। अगर आपने नहीं देखी है तो वहां पे किस वेबसाइट पर कैसे जाना है सब कुछ डिटेल में आई बटन पर वो वीडियो है, उसका लिंक आप वहां से जा कर के देख सकते हैं। तो मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम होगा। मार्च में एग्ज़ाम कैसे हो सकता है? एग्ज़ाम देखिए, जब भी एग्ज़ाम होगी तो एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने की नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द आ जाएगी। फरवरी में आपको फॉर्म फिल करने की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और साथ ही साथ में फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो कम से कम एक महीने तो फॉर्म फिल करेंगे हम लोग। उसके बाद क्या होगा कि करेक्शन की डेट आएगी और भी बहुत सारे जो प्रोसीजर होते हैं वो होंगे। तो इन सब में ही मार्च तो चला जाएगा डेफिनेटली, क्योंकि आप फॉर्म फिल करेंगे, करेक्शन करेंगे, मान लेते हैं करेक्शन करेंगे, उसके बाद ही तो आप जो है कि एग्ज़ाम देंगे ना। करेक्शन विंडो भी ओपन होगी क्योंकि बहुत ज़्यादा ही बार इतने सारे कैंडिडेट फॉर्म फिल करते हैं तो करेक्शन का ऑप्शन दिया जाता है, क्योंकि न चाहते हुए भी बहुत सारे कैंडिडेट कुछ ना कुछ गलतियां करते हैं जिनको करेक्ट करने के लिए विंडो ओपन की जाती है। तो ऐसे में करेक्शन जब हो जाएगा उसके बाद ही एग्ज़ाम होगा। तो देखिए, तो एक महीना आपका फॉर्म फिल करने में जाएगा, करेक्शन विंडो ओपन होगी, ठीक है, तो यानी मार्च आ गया।
उसके बाद तो एग्ज़ाम जो है आप लोगों के, चाहे वो आप किसी भी सब्जेक्ट के हों, इस बार 2020 की तरह कोरोना जो है अंडर कंट्रोल में आपको सभी को पता है, तो इतने लंबे गैप होने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है कि इतने लंबे अंतराल पर जो है कि एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे। तो जो एग्ज़ाम के बीच का जो गैप है वो डेफिनेटली कम होगा। 2020 के एग्ज़ाम की तरह नहीं होगा जैसा कि 20 वाले एग्ज़ाम में हुआ था, इसके पहले वाले 20 के एग्ज़ाम में। तो दिसंबर 2020 के एग्ज़ाम में ऐसा बिल्कुल भी होने की संभावना नहीं है। यहाँ पे जो गैप है वो कम होंगे। तो देखिए एग्ज़ाम जो है संभवतः अप्रैल से लगाए जाएंगे, तो अप्रैल से आप लोगों के एग्ज़ाम होने की पूरी संभावना है कि परीक्षाएं अप्रैल महीने से ही शुरू होंगी हर विषय की। तो आप लोग अपना प्रिपरेशन इस तरीके से करिए कि चलिए कि मार्च के फोर्थ वीक तक आपके जो है कि सारे के सारे, मैं तो कहूँगी सेकेंड वीक तक ही सारे के सारे टॉपिक्स कवर हो जाएं, ठीक है। फास्ट ट्रैक पे इस बार के लिए हम लोग दिसंबर 2020 के लिए स्टडी करें, यही स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। पीछे के वक्त में हम लोग रिवीजन करें, क्योंकि बिना रिवीजन के हम कोई भी एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर सकते, सफल नहीं हो सकते। स्पेशली आप कैसे एक ही बार में UGC NET क्रैक कर सकते हैं, इसकी सारी स्ट्रैटेजी की जो वीडियो है वो मैंने ऑलरेडी बना रखी है। अगर आप उसे फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपकी बहुत अधिक संभावना बढ़ जाएगी, आप पहले बार में ही क्रैक कर देंगे। तो उसका लिंक भी आई बटन पे आप वहाँ से देख सकते हैं। तो, तो एकदम फास्ट ट्रैक पर स्टडी कीजिए। लास्ट के दो वीक आप अपने प्रिपरेशन के साथ साथ रिवीजन को दीजिए और उसी आधार पे जो है कि हम लोग स्टडी करिए। इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जो सबसे ज़्यादा बार पूछे जाते हैं उसको सबसे ज़्यादा कवर कीजिए और सेकेंड पेपर के साथ साथ फर्स्ट पेपर को कभी भी अनदेखा मत कीजिए, क्योंकि फर्स्ट पेपर में भी ज़्यादा मार्क्स लाना ज़रूरी होता है एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो अप्रैल में ही आप सभी विषयों के एग्ज़ाम्स होने की पूरी पूरी संभावना है, चाहे आपका विषय जो भी हो। और जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा दी जाएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching my channel. Stay tune until the next video. Take care all of you. Bye bye.